अब आपकी जनादालाद निश से मैं हूं राजा भीया पाल और आज भिंड में एक ऐसी सक्सियस से मुलाकात करेंगे जो किसी पर्चे के मोहताज नहीं है प्रत्यासी राय भिंड से भिंड से जिलाद देक्ष्ट रॉक्टर राधिस याम शर्मा आपकी जनादालाद निश क एक परवेस आया जिस तरीके से आपने लोगों के बीच पहुंचे उनकी मदद की और आज भिंड में पहले जो अस्पताल के जो हालात रहे और आज बरतमान में देखा जाद चार-चार मंत्री बन चुके हैं के अबनेट मंत्री में दरजा मिल गया लेकि फिर भी भिंड अ जो करो के अमारे बरतम्हें करे जिलन विल बखूजों में कन्या स्चेचाला विल्श महाद आज वीर आज डायति, यह करों सबें देखा जाली कि और जाजब की दाएं कि दर यूज़े जी के जाहें, मांत्र मे एक इसंपेचिश्म एक हम लोग private तौर पर अपनी सेवाइं दे रहे हैं जब कॉरोना काल number one two सारे लोग यहां से जो लोग practice कर रहे हैं वो सारे लोग यहां से चले गए थे हमने एक किसान के बेटे होने के नाते एक भिंड के नागरिक होने के नाते अपने मात्र भूमि का कर चुकाने का प्रयास किय कि हम अपने लोगों के बीच में रहें और लोगों के सिवा करें यह मैंने यहाँ बैठ के किया और जितने भी उसका उतनी हर संभब मैंने मदद की सर्माजी जिस तरीके से कॉंग्रिस आपको टिकेट मिला है आप ज़िए चनल वाले तो काफी अच्छा आपको जन्मत मिला सही होग मिला तो किस तरीके से आज छेत्र में आप लोगों के पीश जनसंपर कर रहे हैं और यह भी सुना है कि आपकी सर्जरी भी हो चुकी है लेकिन आप इसके बाद भी लोगों के बीशन समय दे रहा है देखिए मैं कॉंग्रेस में पिछले 40 साल से काम कर रहा हूं जब मैं मेडिकल इस्टुएंट था नस्वाई मैं काम किया मैंने रीवा में रहके और मेडिकल इस्टुएंटस असुशेंट का अध्यक्ष रहा और उदर एमपी मेडिकल इस्टुएंटस असुशेंट का भी अध्यक्ष रहा में वहाँ पे यहां मैं एज चिकित्सक 85 में आया और 85 से निरंतर मेरी मानसिक्ता कांग्रेस की रही कांग्रेस से जोड़ा रहा, 93 में मैंने अपनी नौकरी से त्याग पत्र दे दिया और सक्री राजनीत में पुनाय आ गया मैं और उसका नतीज़ा ये हुआ कि कांग्रेस पार्टी ने जब चोदरी राके सिंग जी एक कांग्रेस पार्टी छोड़ के चले गए थे उस समय कांग्रेस पार्टी ने मुझे यहां से प्रत्यासी बनाया और अलप समय में जो भी मेरे से बन सका उस समय प्रत्यासी के रूप में मैं यहां चुनाव लड़ा और जनसम सहमती से मुझे अपनी जमानत बचाई जमानत के सासाथ 22 पच्चीस जार लगवग बोट आए परदेश का सारा नेतर तु जानता था के भिंड कांग्रेस वी ही ने उसके बावजूद में यहां से चुनाव लड़ा और लोगोंने मुझे समर्थन दिया मैं भिंड की जंता का बहुत बहुत हावारी हूं उसके बाद निरंतर हम पूरे छेतर में लगातार भ्रमन कर रह इवन जिले में यहाँ पर स्वास सिवर लगवा है, मल्टी स्पेशल्टी केम्प लगवा है, हाट के सिवर लगवा है, गैस्ट इंटर लॉइस्ट के सिवर लगवा है, मेगा केम्प लगाते थे, सग्रा में लगाया, उम्री में लगाया, और अकोडा में लगाया, बिंड मे गांधी नगर में लगाया इदर आपका भीम नगर में लगाया और उदर सरकारी इमाम बाड़े में लगाया स्वास नगर में लगाया मूल साल में दो मेगा केम्प लगाते थे इसलिए अभी कॉरोना की बज़े से कुछ समय के लिए मैंने ये केंप लगाना बंद कर दिया क्योंको परिस्थियां अभी ठीक नहीं है इसलिए उसको बंद कर रखा और जहां तक भर्मन का कार है हमारा कोई दिन ऐसा नहीं होता होगा जिस दिन हम अपने फील में आज भी सुबह में गया सुबह नौ बजे ऐसे मौसम में निकल गया था रचेड़ी, अकोड़ा, लैरोली, बिलाव होता हुआ लोगों की जन संपर्क किया और निरंतरता बनी रहती है कोई दिन ऐसा नहीं रहता जिस समय सुदूर अंचल तक हम नहीं जाएं सब जगे हम जाते हैं और सब जगे संपर्क है पहले में आज में जमीन आसमान कंतर है और निश्यत रूप से हमारे बेंड जिले के वरिस्ट कांग्रेसी अभी मैंने 24 अक्टूबर को जो उप चनाओ चल लएते हैं उस समय डेकटर गोबिन सिंग जी का बर्मन कराया था और जन समर्तन जन सहलाओ अकोड़ा में एक कारकरम हुआ था एक कारकरम लेरोली में हुआ नहागा में हुआ था खहरा सामपरा में गवा था जन सहलाओ इतना उमड़ा कैसा लग रहाता है जैसे अभी चुनाओ हो रहा है चुकि चुनाओ की कोई बेला नहीं थी केवल जन संपर्क लोगों की समस्याओं को सुनना उनके समस्याओं का निदान करना ये हमारे लोगों का काम है कांग्रेसियों का काम है अभी आदर्णी कमलना जी ने हम लोगों को निर्देश दिये हैं कि अभी एक कारकरम चलेगा कारकरम दो-तिन कारकरम अभी बतायते हैं उन्होंने एक तो सदस्थिता का कारकरम है जो घर-गर जाके हम लोग सदस्थिता करेंगे दूसरी चीए घर चलो घर घर चलो इसमें क्या है कि हम लोग संपर्क करेंगे लोगों से संपर्क करेंगे और उनके समश्याओं को पूछेंगे कितने लोग तुमारे घर में निवास करते हैं कितने लोगों के बोट हैं क्या समश्या है कौन सी सरकार से आपको जो कमलना जी की सरकार में आपको क्या फाइदा हुआ आज क्या नुक्सान हो रहा है क्या फाइदा हो रहा है इस सारे चीजे हम चर्चा करेंगे गाउं गाउं जाएंगे हर बूत तक हम लोग यह प्रियास करेंगे कि पहुँचें और यह कारकरम करकju हैं किलेक्ट करके हम उपर हायकमान को देंगे और यहां प्रियास करेंगे उसमें सुदार किया जाए भिरंड के विकास को लेकर दिखा जाए तो आपके मन में क्या है किस तरीके से भिरंड विकास से पिछड़ा हुआ है और लिदी rightly तो आपको मोका दिया तो आप क्या कर पाएंगी देखिए भिंड का जहां तक विकास का सवाल है हम लोग निरंतर पड़े लिखे लोग है निरंतर ये प्रियास करते हैं कि यहां सिच्छन संस्ता है अच्छी कुलना चाहिए अभी भिंड में एक सेन की स्कूल की अबिकस्रो आपको में वुए वाय शिप्ड कर दिया हमारा सतत ये प्रियास रहेगा अगर मुझे मौका देती है जनता और कांग्रेस की सरकार बनती है तो हमारा ये प्रियास रहेगा बिंड में एक मैडिकल कॉलेज होना चीए मैडिकल कॉलेज के लिए बिное एक ऐसे स्थ वीछ सबटेमétait पर दॉटने जो होने से भूझ की स्वाश सेवा के बहुत सुदार होगा और मेरा रहेगा den मेडिकल कॉलेज हर तरह से बनना चाहिए यह मेरी कामना है और मैं दूसरी चीज छोटी-छोटी से कार है जैसे कई जगे ऐसी संस्ताय है जैसे उमरी है उमरी एक बड़ा कस्वा गाउं है और उसको नगर पंचायत गोसित किया जाना चाहिए उमरी में लगवाग 8000 की इसको समझ में नहीं आता सरकार को कि यह नगर पंचायत क्यों नहीं गोसित किया जाता है ऐसे ही अटेर में नगर पंचायत होना चीए तो निश्यत रूप से कुछ ऐसी चिन्नित जगे हैं जो हमारे दिमाग में हैं अपने ख्याल रख रहे हैं कि आगे आने वाले समय में जब भी हमें मौका मिलेगा सरकार कांग्रेस की बनती है तो इन सब चीजों को हम आगे बढ़ाएंगे और निश्यत रूप से मेडिकल कॉलेज पंचायते हैं और भी जो भी योजना हैं उनको लागू कराएंगे इसके लाबा भिंड की डवलमेंट को देखा जाये तो किस तरीके से इसको हम एक सांदार निगम के रूप में देख सकते हैं निश्यत रूप से पहले प्रपोजल था कि बिंड को निगम बनाया जाए तो बिंड को निगम अभी इन लोगों नहीं बनाया तो बिंड को निगम बनाने के लिए और भी हमारे दिमाग में योजना है यहां बिंड में कई जगे ऐसी पड़ी हुई हैं जिनको बहुत अच्छी तरीके से डवलब कर सकते हैं जैसे आपको बता दें यहां पुराना CID का ओफिस था जिला पंचायत के सामने बहुत परियाप्त जगे वहां पर हाउसिंग बोर्ड को दे के और एक अच्छा कॉंप्लेक्स बन सकता है मल्टी स्टोरी बिल्लिंग बन सकती है पुलिस के कॉंप्लेक्स बन सकता है नीचे मार्केट निकल सकता है commercial complex बन सकता है वहाँ बनाया जा सकता है दूसरा एक पुराना पचासा पुराना पचासा जो भी पुलिस लाइन हुआ करती थी उसमें भी हम वहाँ चाहेंगे कि एक अच्छा complex बने जिससे पुलिस को quarter मिलें और उसको बिलिंग में commercial बिलिंग में complex बनाया जा सकता है तीसरा एक सिच्छा ववाग काई है कितनी गंदगी पुलि रहती है इस गंदगी को और इस सिच्छा ववाग की जमीन को भी housing board को दे के एक बहुत अच्छा complex बनाया जाए एक माले पर सिच्छा ववाग को दे दिया जाए वो अन्य सारे चीजें उनको जो भी building बनेगी उसमें multiple complex जो बनेगा उसमें residential भी रहेगा marketing भी रहेगी तो उनको सब को दे के free में building बन सकती है और एक सहर की सूबा बढ़ाएगी ऐसे ही bus stand पे पुराना bus stand है वहाँ पे RTO office के बना हुआ है उसको भी बहुत अच्छे तरीके से वहाँ residential complex प्लस एक mall अच्छा बनाया जा सकता है जो भिंड की development में चारचान लग सकते हैं तो तमाम विकास को लेकर हमारी चर्चा जा रही है इसमें आपकी जनादाला नीच पर आज की चीफ गैस डॉक्टर रादिश्याम सर्मा हमारे साथ बने हुए हैं सार एक बड़ा सवाल करना चाहेंगे समुचे जिले से आप अर्चित हैं जिस तरीके से देखा जा रहा है जहरी ली सराप जो बन गई है जिले के अंदर तमाम लोगों की मौत हो रही है दो सगे भाईयों की भी मौत हुई है क्या कहना है देखिए मैं तो इसको सरे आम आवकारी विवाग और साशन मदब्रते साशन और प्रशाशन को जुमिदार मानता हूँ क्यों कि प्रशाशन भिंड जिले में दो एक कैबिनेट मंत्री है दूसरा राज मंत्री है अभी निगम के रूप में उनको मंत्री कैबिनेट मंत्री और राज मंत्री का दर्जा दिया गया है तो निश्यत रूप से यह मुझे शर्म आती है कि हमारे यह इस तरह का जो करत्य हो रहा है जिससे विचारे गरीब परवार के लोग जो ड्रिंक करते हैं वो आज असमेक उनकी इम्रत हुई है उसके लिए आवकारी विवाग जिला प्रशाशन विवाग साफिती जुम्मेदार है और इस पर अंकुस लगाना चाहिए मंत्री जी के गाउं में अवेद सराब बन रही है और भी कई जगे ऐसे जगे जो आवकारी विवाग ने पकड़े हैं मंत्री जी के गाउं में अन्य जगे भी सराब पकड़ी जा रही है गान्या पकड़ा जा रहा है तो इसमें प्रशाशन को साफित यंकुस लगाना चाहिए और ये जनता के साथ अन्याई किया जा रहा है आखरी सवाल भिंड़ की जनता को क्या मेसेज देना चाहेए। हाट वाले लोग इनको साफधानी बरतना चाहिए, सर्दी का बचाव करना चाहिए और घर से कम निकले दूसरी चीज लकडी जलाओ जला के बैठें उससे अपन सर्दी का बचाव कर सकते हैं मौसमी भीवारियों का बचाव कर सकते हैं तमाम मुद्दों को लेकर आज की खाज गैस्ट हमारे साथ बने हुए थे फिर किसी बड़ी सक्सियत के साथ आपकी जनादाला नीज पर फिर आज जरोंगे जुड़ देगी हमारे साथ नमस्कार और आपकी जनादाला नीज को लगाते हैं पढ़ाते रहे हैं अपकी जनादाला नीज के साथ नमस्कार एवर ग्रीन कलर्स इंडिया प्राइवेट लिमिटेट रंग है तो जीवन है स्टे होम स्टे सेफ